नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Devbhoomi education Uttarakhand में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम महत्वपूर्ण उत्तराखंड से रिलेटेड खबरें आपके लिए लेके आए हैं। पहले अब गिरफ्तार अभ्यर्थियों को परीक्षा की इजाज़त, युवा रिहाई पर अड़े। जमानत पाने वाले छह अभ्यर्थियों ने नहीं भरी बेल। पुष्कर सिंह धामी के निर्देश पर बलवा और पत्थरबाजी के आरोप में गिरफ्तार छह अभ्यर्थियों को पटवारी भर्ती परीक्षा में शामिल होने की अनुमति दे दी गई है, लेकिन ये अपने बाकी साथियों की रिहाई पर अड़े हुए हैं। कोर्ट ने प्रवेश पत्र के आधार पर इनकी जमानत मंजूर कर दी थी, पर इन्होंने लिख कर दिया कि ये परीक्षा नहीं देंगे। इन्होंने बेल बॉन्ड नहीं भरा और अन्य सात साथियों की रिहाई की शर्त रखी। patwari_lekhpal भर्ती परीक्षा आज पेपर लीक होने के बाद रद्द की गई patwari_lekhpal भर्ती परीक्षा आज रविवार को दोबारा आयोजित की जाएगी। इस बार नकल और गड़बड़ी रोकने के लिए आयोग ने पुख्ता इंतजाम किए हैं। प्रदेश भर में चार सौ अट्ठानवे केंद्रों पर एक लाख अट्ठावन अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। अगली अपडेट है, माहौल कर सकते हैं खराब, बेरोजगारों का धरना जारी। शहीद स्मारक पर शनिवार को तीस से पैंतीस युवा धरने पर बैठे हैं। उधर बेरोजगार महासंघ के प्रवक्ता सुरेश कुमार ने कहा कि नकल रोधी कानून का सम्मान करते हैं, लेकिन उत्तराखंड बेरोजगार महासंघ के अध्यक्ष के रिहा होने पर प्रदर्शन जारी। कोर्ट में अभियोजन ने बॉबी पवार समेत सात आरोपियों की जमानत अर्जी का मौखिक विरोध किया। कहा कि इन लोगों को जमानत दी जाती है तो ये माहौल खराब कर सकते हैं और सातों आरोपी patwari_lekhpal भर्ती परीक्षा में सम्मिलित नहीं हुए। पुलिस भर्ती की कट ऑफ जारी, दो सीट पर तीन अभ्यर्थी। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने पुलिस आरक्षी और फायरमैन परीक्षा की कट ऑफ सूची जारी कर दी है, जिसमें 1.5 गुना अनुपात के दो सीटों के लिए तीन अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया गया। इस सूची में पुरुष सामान्य अभ्यर्थी के लिए कट ऑफ अंक एक सौ छप्पन दशमलव सेवन नाइन फाइव फोर और सामान्य महिला के लिए एक सौ चौंसठ दशमलव फाइव एट वन वन रही। अभिलेख सत्यापन के बाद चयनितों की फाइनल सूची और कट ऑफ ऊपर जाने का अनुमान है। महिलाओं के लिए सिर्फ फायरमैन विकल्प। आयोग के अनुसार 28 दिसंबर 2021 में महिलाओं के लिए केवल फायरमैन पद ही विज्ञापित किए गए थे। इस क्रम में शॉर्टलिस्ट में शामिल महिला अभ्यर्थियों को केवल अग्निशामक पद का विकल्प मिलेगा। महिलाओं की कट ऑफ पुरुषों से ज़्यादा रही है। पटवारी भर्ती बसों में सीट के लिए मारामारी। पटवारी भर्ती के अभ्यर्थियों की भीड़ के सामने रोडवेज बसें कम पड़ गई। दून का मसूरी बस अड्डा तड़के फेंक हो गया, पैक हो गया। कोई खिड़की तो कोई ड्राइवर दरवाजे के रास्ते बस में घुसने लगा। यह देख रोडवेज ने टोकन व्यवस्था शुरू की। अभ्यर्थी भड़क गए। सूचना पर रोडवेज आरटीओ अफसर पहुंचे। उन्होंने इनको समझा बुझाकर निजी बस मैक्स कैब कराई, तब जाकर युवाओं का गुस्सा शांत हुआ। सरकार ने पटवारी भर्ती के अभ्यर्थियों के लिए रोडवेज बसों में निःशुल्क सफर की सुविधा दी। बेटा चिप्स खाओ पानी पियो, बस आ रही है। अड्डे पर हालात बेकाबू होते दिख रहे, लेकिन परिवहन सचिव अरविंद ह्यांकी के नेतृत्व में परिवहन विभाग और रोडवेज ने मोर्चा संभाला। अगली अपडेट है, जमानत मंजूर होने के बाद भी छह बेरोजगार रिहा नहीं। भर्ती घोटालों के विरोध में आंदोलन के दौरान गिरफ्तार तेरह युवाओं में से छह को कोर्ट ने जमानत दे दी, लेकिन इनकी रिहाई नहीं हो पाई। लाठीचार्ज में अफसरों पर भी की जाए कार्रवाई। सर्वदलीय सामाजिक संगठनों की बैठक में युवाओं पर लाठीचार्ज की निंदा की गई। जिम्मेदार पुलिस अफसर कर्मचारियों को हटाने की मांग उठाई गई। बेरोजगार बाबी को छोड़ने पर अड़े।
बेरोजगारों के प्रदर्शन पर व्यापारी आमने सामने, व्यापारी बेरोजगार बॉबी पवार को छोड़ने के लिए अड़े रहे। युवाओं पर की गई कानूनी कार्रवाई को वापस लें। कांग्रेस अध्यक्ष प्रदेश करण मेहरा ने कहा है कि युवाओं के ऊपर जो कानूनी कार्रवाई की गई है उन्हें वापस लिया जाए। कानून का सही तरीके से पालन होना चाहिए। भर्ती घोटाले की सीबीआई जांच होनी चाहिए, वह भी हाईकोर्ट के सिटिंग जज की देखरेख में। उन्होंने कहा कि भाजपा के जो लोग पकड़े जा रहे हैं उन पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, उनके आकाओं के नाम पूछे जाने चाहिए और जिनके संरक्षण में यह भर्ती का घपला किया गया। अगली अपडेट है, भर्ती परीक्षाओं में गड़बड़ी की झूठी और भ्रामक सूचना फैलाने पर भी होंगे दंडित। परीक्षाओं की शुचिता बनाए रखने की नकल रखने को नकल विरोधी कानून में आई सख्त प्रावधान। सरकार ने भर्ती परीक्षाओं में पारदर्शिता लाने के लिए उत्तराखंड प्रतियोगी परीक्षा भर्ती में अनुचित साधनों की रोकथाम व निवारण के उपाय अध्यादेश 2023 की अधिसूचना जारी कर दी गई। अब भर्ती परीक्षाओं तथा परीक्षा से संबंधित प्रश्न पत्र उत्तर कुंजियों में संबंध में झूठी व भ्रामक सूचना भी दंड के दायरे में आएंगी। जैसी सूचनाओं को प्रसारित करने वाली संस्था व्यक्ति को दोषी माना जाएगा। परीक्षा कराने वाली कंपनी भी कानून के दायरे में आएगी। यह भी साफ किया गया है कि यदि अध्यादेश में दिया गया कोई अपराध कंपनी द्वारा किया जाता है, इस अवधि में जो कंपनी या प्रभारी तथा संचालक के जिम्मेदार होगा वह भी दोष, इसका दोषी माना गया। परीक्षार्थी के नकल करते अथवा करवाते हुए पकड़े जाने पर न्यूनतम पाँच लाख का जुर्माना, नौ माह का कारावास, दोबारा पकड़े जाने पर दस लाख का जुर्माना और तीन मास का कारावास। अगली अपडेट है, हाईकोर्ट जज की निगरानी में होगी सख्त जांच। पटवारी भर्ती पेपर के लीक मामले की जांच हाईकोर्ट के सिटिंग जज की निगरानी में कराए जाने के से जांच फुल प्रूफ हो जाएगी। समय समय पर कोर्ट के दिशा निर्देश मिलने से जांच के दौरान कानूनी कमियां भी नहीं रहेंगी और दोषियों को कड़ी सजा मिल जाएगी। स्वतंत्र जांच की उम्मीद। भर्ती मामले की जांच हाईकोर्ट जज की निगरानी में किया जाने को वरिष्ठ अधिवक्ता संजीव कुमार ने महत्वपूर्ण करार दिया है। शर्मा के मुताबिक अब एसआईटी अपने उच्चाधिकारियों को रिपोर्ट करने के बजाय सीधे हाईकोर्ट को अपडेट देंगे, साथ ही जरूरत डायरेक्शन, डायरेक्शन लेंगे। एक तरह से एसआईटी का प्रशासनिक नियंत्रण कोर्ट के पास हो जाएगा। अशासकीय स्कूल स्कूलों की भर्तियों में भी नकल विरोधी कानून लागू होगा। नकल विरोधी कानून के दायरे में केवल लोक सेवा आयोग और यूके ट्रिपल एसएससी के मार्फत होने वाली भर्ती परीक्षाएं ही नहीं आएंगी, बल्कि सरकार से अनुदान लेने वाली अशासकीय स्कूल जैसी संस्थाएं संस्थाएं भी भर्तियों भर्तियों के, के दायरे में आएंगी। सरकारी विभागों के साथ राज्य सरकार के अधीन अधीन प्रतियोगी संस्था, निकाय, बोर्ड, निगम की भर्तियों पर भी यह कानून लागू होगा। पुलिस को मिलेंगे असीमित अधिकार। नकल विरोधी कानून में पुलिस को दोषियों के खिलाफ कार्रवाई किए असीमित अधिकार होंगे। ऐसे मामले में जांच अपर पुलिस अधीक्षक स्तर का अधिकारी ही करेगा। दोषी के खिलाफ एफआईआर करने से पहले न तो किसी अपराध प्रारंभिक जांच की जरूरत होगी, साथ ही गिरफ्तारी के लिए भी किसी अनुमति की आवश्यकता नहीं होगी। भाजपा के पूर्व मंडल अध्यक्ष पर पच्चीस हजार रुपये का इनाम। जेईई पटवारी भर्ती परीक्षा का पेपर लीक करने में मामले में फरार भाजपा के पूर्व मंडल अध्यक्ष संजय धारीवाल पर एसआईटी ने पच्चीस हजार का इनाम घोषित कर दिया है। पेपर लीक कांड में सरगना चतुर्वेदी के भांजे पर भी एसआईटी पच्चीस हजार रुपये का इनाम घोषित कर दिया गया है।
एसएसपी अजय सिंह ने बताया कि मोहम्मदपुर जट मंगलौर निवासी संजय धारीवाल पर पच्चीस हज़ार रुपये का इनाम घोषित कर दिया गया है। अगले अपडेट है, वन निगम में रिटायर कर्मियों को दे दी नौकरी। 230 पदों पर अटकी है भर्ती प्रक्रिया। नियम विरुद्ध की गई कोई भी नियुक्ति या काम बर्दाश्त नहीं होगा। एमडी को इस मामले में तत्काल नियमानुसार कार्रवाई के निर्देश दिए गए हैं। आगे भी नियम विरुद्ध कोई नियुक्ति न करने को कहा गया है। स्थायी नियुक्ति को अतिथि शिक्षकों ने किया अल्टीमेटम, दिया अल्टीमेटम। अतिथि शिक्षकों ने प्रदेश सरकार से एक बार फिर स्थायी करने की मांग की है। इस बाबत उन्होंने सरकार को ज्ञापन भेजा, कहा कि अगर उनकी मांग पर कार्रवाई नहीं होती तो वो आंदोलन शुरू कर देंगे। अतिथि शिक्षक संघ के अध्यक्ष अभिषेक भट्ट ने कहा कि दिसंबर में अतिथि शिक्षकों ने ननूर खेड़ा स्थित शिक्षा निदेशालय में अनिश्चितकालीन धरना दिया। मुख्यमंत्री धामी और शिक्षा मंत्री धन सिंह रावत ने वार्ता के लिए बुलाया, आश्वासन दिया जल्द उन्हें सुरक्षित भविष्य को लेकर फैसला लिया जाएगा। आश्वासन पर अतिथि शिक्षकों ने आंदोलन स्थगित कर दिया। अगर कार्रवाई नहीं हुई तो संघ के महामंत्री दौलत सिंह जगूड़ ने कहा कि पहले नियुक्ति अतिथि शिक्षकों के भविष्य सुरक्षित करने के बजाय सरकार नए शिक्षकों की नियुक्ति कर रही है। कुछ समय में एलटी की सीधी भर्ती होनी है। ऐसे में सरकार को अतिथि शिक्षकों के भविष्य के बारे में सोचना चाहिए। जिले में चप्पे चप्पे पर तैनात रहेगी पुलिस। पेपर लीक होने के बाद रविवार को दोबारा आयोजित हो रही लेखपाल पटवारी भर्ती परीक्षा को लेकर देहरादून में पुलिस प्रशासन पूरी तरह मुस्तैद है। प्रवेश पत्र की जांच के बाद युवाओं को भेजा दून। जीनियस कोचिंग सेंटर पर ताला, बड़ी धड़कन। 2018 में पुलिस के शिकंजे से बच गया था कोचिंग संचालक विवेक कुमार। जेई और एई भर्ती की परीक्षाओं में धांधली करने के आरोपी विवेक कुमार का जीनियस कोचिंग सेंटर वर्ष 2018 में चर्चा आया, चर्चा में आया था। इस कोचिंग में छियासठ अभ्यर्थी ऊर्जा निगम की जेई की भर्ती परीक्षा में उत्तीर्ण हुए थे, जबकि तत्कालीन जिलाधिकारी दीपक रावत ने यहां पर छापा मारा तो कोई अनियमितता नहीं मिली। इसके बाद परीक्षा को निरस्त कर दिया गया था। अगली अपडेट है, परीक्षा केंद्र पर पहुंचने को लेकर बसों में भीड़ और खिड़की से घुसे अंदर। कांस्टेबल भर्ती सत्रह से भरनी होगी वरीयता, सत्ताईस से अभिलेख सत्यापन। पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थी पदों की वरीयता सत्रह फरवरी से ऑनलाइन भरे भर सकेंगे। इसकी हार्ड कॉपी सत्ताईस फरवरी से शुरू होने वाली अभिलेख सत्यापन प्रक्रिया में साथ लेकर जानी होगी। रिक्तियों से डेढ़ गुना अभ्यर्थी अभिलेख सत्यापन में शामिल होंगे। राज्य लोक सेवा आयोग के सचिव गिरधारी सिंह रावत बताया कि अभ्यर्थियों के प्राप्तांक cut off cut off marks की जानकारी अंतिम परिणाम के बाद आयोग की वेबसाइट पर प्रसारित की जाएगी। नेक्स्ट अपडेट, नकलचियों पर नजर, कान की टॉर्च और लेंस से जांच। जिलाधिकारी और एसएसपी ने पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों की बैठक और अभ्यर्थियों की गहन चेकिंग के निर्देश दिए। अगली अपडेट है, नकलचियों के नाम पर खुलासा। पटवारी भर्ती में चौवालीस और एई भर, जेई भर्ती में बारह आरोपी शामिल। भर्ती परीक्षाओं में धांधली को लेकर जारी ताजा उबाल के बीच लोक सेवा आयोग ने पटवारी एई जेई भर्ती में नकल के आरोपी छप्पन अभ्यर्थियों की सूची सार्वजनिक कर दी। इसमें से पांच महिला अभ्यर्थी भी शामिल हैं। आयोग नोटिस जारी कर इन भर्ती परीक्षाओं में देने पर प्रतिबंध लगाएगा। पेपर लीक में मामा भांजा दोनों गिरफ्तार। पेपर लीक मामले में तीन गिरफ्तार। एसआईटी ने सहायक अभियंता अवर अभियंता जेई एई पटवारी भर्ती परीक्षा पेपर लीक के मामले में दो सगे भाइयों समेत तीन लोगों को गिरफ्तार किया। दोनों भाई इस मामले में गिरफ्तार हो चुके हैं। मुख्य आरोपी संजीव दुबे के भाई हैं दोनों, जिन्होंने हरिद्वार सहारनपुर में पेपर अटवाने के दौरान अभ्यर्थियों की निगरानी की थी। वहीं पटवारी भर्ती परीक्षा में गिरफ्तार आरोपी संजीव समीर का मामा है। तीन कोचिंग संचालक तीन कोचिंग सेंटर संचालक हिरासत में। एजेई Paper Leak मामले में एसआईटी तथा स्थानीय पुलिस ने तीन कोचिंग सेंटर संचालकों को हिरासत में लिया। पुलिस को शक है कि तीनों संचालकों की Paper Leak मामले में संलिप्तता। पुलिस इन सेंटरों में कोचिंग करने वाले छात्रों की भी जानकारी जुटा रही है। इनकी गिरफ्तारी के बाद एसआईटी व पुलिस के रडार पर कई कोचिंग सेंटर भी आ गए हैं। एसआईटी को शक है कि Paper Leak कराने में इनकी भूमिका हो सकती है। Paper Leak में मामा और भांजा दो गिरफ्तार। एजेई पटवारी भर्ती प्रश्न पत्र लीक कांड में जेल जा चुके पॉलिटेक्निक शिक्षक राजपाल के भतीजे संजीव दुबे के सगे मामा और दो सगे भाइयों को एसआईटी ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों पर अभ्यर्थियों को प्रश्न पत्र रटाने के दौरान निगरानी करने का आरोप है। दोनों आरोपियों को जेल भेज दिया गया है। तो फ्रेंड्स, ये थी मुख्य अपडेट उत्तराखंड एग्जाम से रिलेटेड उत्तराखंड की महत्वपूर्ण अपडेट। जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह जल्द मिलते हैं नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।